आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है कि एक converging lens है जो कि एक रियल इमेज बना रहा है आई इसके optic axis पे। अब देखो कुछ ये इस तरह से होगा कि हमारी जो एक्सिस होगी वो कुछ इस तरह से रखी होगी और जो हमारा लेंस होगा, सपोज जो converging lens है वो कुछ इस तरीके से होगा, ये हमारा converging lens है। सपोज जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो कुछ इस जगह पर रखा हुआ ये ओ, तो इससे जो रेज आ रही होंगी वो कुछ इस तरह से आ रही होंगी, हमारा जो लाइट रेज है वो इस तरह से आ रही होंगी और इसका इमेज जो रियल इमेज बन रही होगी वो कुछ इस तरह से यहाँ बन रही होगी, रियल इमेज आई। अब देखो हमसे क्या बोला गया है, अब देखो हमसे क्या बोला गया है कि हमने एक रेक्टेंगुलर स्लैब को रख दिया जिसका refractive index है mu और थिकनेस है टी इस ले, इस लेंस और इस इमेज के बीच में। तो सपोज जो हमारा refractive जो इंडेक्स वाला rectangular glass है वो कुछ इस तरह से रखा हुआ है इसके बीच में, तो ये जो हमारे रख दिया हमने इस तरह से ग्लास स्लैब जिसकी ये जो थिकनेस है ये वो, वो क्या है, वो है टी है और इसका जो refractive index है वो है mu. तो अब देखो इस ग्लास स्लैब के आने से क्या हुआ होगा कि जो हमारी रेज हैं वो कुछ इस तरीके से डाइवर्ट कर, कर गई होंगी, ये डेविएट होने के बाद ये कुछ इस तरह से लेट नॉर्मल शिफ्ट कर गई होंगी। तो हमारी जो इमेज बनेगी कुछ कहाँ बनेगी, वो इमेज बनेगी यहाँ पे। मीन्स rectangular स्लैब के आने से हमारा जो शिफ्ट होता है नॉर्मल शिफ्ट वो होता है, तो जो हमारी रेज है वो डेविएट होके I डैश पे जाके इमेज बनाएंगे। तो जो हमारा ये नॉर्मल शिफ्ट होता है, ये जो डिस्टेंस होती है सपोज ये है डी, तो जो हमारा नॉर्मल शिफ्ट होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, जो हमारा नॉर्मल शिफ्ट होता है वो उसका फॉर्मूला होता है d equal to T thickness of the slab one minus one upon refractive index. ये हमारा नॉर्मल शिफ्ट का फॉर्मूला होता है। अब देखो हमसे क्या पूछा है कि आई कितना मूव करेगा, तो आई कितना मूव किया, आई तो डी डिस्टेंस ही मूव किया, तो वो है नॉर्मल नॉर्मल शिफ्ट। तो ये हो जाएगा हमारा कुछ इस तरीके से हम लिखेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा टी, अब ब्रैकेट में क्या हो जाएगा mu minus one upon mu. तो हमारी जो इमेज होगी वो इतनी डिस्टेंस मूव कर जाएगी। तो हम ऑप्शन चेक करते हैं, तो हमारा ऑप्शन डी जो हमारा ऑप्शन सी है वो करेक्ट है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।